5 star resort 140 percent discount पे। अगर नहीं सुना है तो आज के वीडियो में विद प्रूफ आपको दिखाऊंगा कैसे बुक कर सकते हैं। हॉलीडे सीजन आ रहा है और सभी लोग चाहते हैं कि वो अपने हॉलीडे के लिए फोर स्टार या 5 star hotel बुक कराएं, वो भी branded four star five star hotel book कराएं और उसके अंदर चीपेस्ट रूम उन्हें मिल सके, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा फोर थाउजेंड रुपीज ऑनवर्ड आपको रूम मिलने वाला है, इंक्लूडिंग ऑल द टैक्सेस। कैसे मिलेगा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बताऊंगा आज के वीडियो में। मैंने लास्ट ईयर भी एक वीडियो बनाया था कि secret trip to book five star hotels at cheap rates. काफी सारे लोगों ने देखा है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। मगर आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा का पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको बहुत सस्ता रूम मिलेगा और जो रिजॉर्ट्स के रूम बहुत महंगे होते हैं, बीस पच्चीस हजार के होते हैं, उसके ऊपर आपको forty fifty percent, in fact hundred forty percent discount कैसे मिल जाता है उसको भी आपको बताऊंगा। आज जो मैंने ब्रांड लिया है वो लिया है मैरियट। मैरियट ब्रांड में मैं अराउंड फिफ्टीन ईयर से रह रहा हूँ। उनके होटल्स बहुत अच्छे होते हैं, फोर स्टार 5 स्टार उनके होटल्स होते हैं, काफी नीट एंड क्लीन रहते हैं। और रीजन इसका इसलिए लिया क्योंकि इसके अंदर जो है अराउंड थर्टी थर्टी फाइव सब ब्रांड्स हैं, इनके काफी बड़े बड़े नाम है, W hotel, Saint Regis, Le Meridien, Westin, J W Marriott, बहुत सारे ब्रांड्स के होटल इनके साथ एसोसिएटेड हैं और इसके कारण आपको काफी वैरायटी मिल जाती है और उन्हीं वैरायटी के कारण हमें होटल के रूम सस्ते कैसे मिलने वाले हैं ये आपको मैं कवर करके बताऊंगा। तो हम चलते हैं, क्योंकि अब हॉलीडेज आ रही हैं तो हॉलीडेज का एक डेट उठा लेते हैं। लेट से हमने यहाँ पे ले लिया है, नाइनटीन ट्वेंटी मई ले लिया है। अगर किसी को लगे यार मैंने पहले ले रखा है, मैं ट्वेल्थ से लेके थर्टींथ मई ले लेता हूँ, एक हमने डे ले लिया यहाँ पे। और हम ये कपल के लिए बुक करके देखते हैं कि हमें होटल का रूम अगर हम बुक करते हैं ऑल ओवर इंडिया कहीं भी तो क्या मिलता है। कुछ लोग इस तरीके से प्लान करते हैं कि मुझे इस जगह जाना है, वहां पे होटल का रूम मुझे कितने का मिलेगा। कुछ लोग इस जगह से मिलता है कि जहां पे मुझे सबसे बढ़िया होटल मिल रहे हैं मैं वहां पे जाना पसंद करता हूँ, जो कि मेरी भी चॉइस रहती है कि जहां पे बेस्ट आपको अगर डील मिल रही है तो वहां चलते हैं। यहाँ पे हमने मैरियट डॉट कॉम की साइट पर गए हैं, मैरियट की डॉट कॉम की साइट पर जाके हमने सर्च किया है और यहाँ पे मैं करता हूँ show rate with taxes and all fees, ताकि हमें पता लग जाए ऑल इंक्लूसिव रेट्स पे हमें क्या होटल्स के प्राइसेस मिल रहे हैं। सो, अगर मैं इसको सॉर्ट करता हूँ बाय प्राइस तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट सिटीज के अंदर क्या क्या होटल्स अवेलेबल और क्या क्या उनके प्राइसेस हैं। तो यहाँ पे हमारे पास अभी सॉर्ट होकर हमारे पास स्क्रीन पे आएगा और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अब हमारे पास होटल होटल्स आ गए हैं, जैसे शेरेटन वडोदरा हमारे पास अवेलेबल है सिर्फ three thousand six hundred seventeen rupees पर नाइट के हिसाब से, inclusive of all the taxes, right. तो देखिए कितना चीप है ये आपके लिए बुक करने के लिए। अगर हम four four points by Sheraton भी करते हैं तो भी फोर थाउजेंड फोर्टी टू रुपीज़, और शेरेटन काफ़ी बड़ा ब्रांड नेम है, फोर थाउजेंड रुपीज़ में ऑल इंक्लूसिव टैक्सेस। तो अगर आप अहमदाबाद अहमदाबाद वडोदरा यानी कि अगर आप गुजरात का ट्रिप लगाते हैं, आप four star five star hotels के अंदर कितना चीपली रह सकते हैं ये आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम बाकी और मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर मैरियट में, चेन्नई मैरियट में रहते हैं तो यहाँ पे फोर्टी टू हंड्रेड का है और मैरियट जोधपुर वगैरह में भी forty three hundred, forty four hundred में आपको रूम मिल जाएगा।
लेकिन बात यहाँ पे सिर्फ ख़त्म नहीं हो जाती है, हम इन होटल्स की बात नहीं करेंगे, हम और भी महंगे वाले होटल्स की बात करेंगे, क्योंकि अगर आप रेट देखेंगे तो यहाँ पे जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं रेट्स बढ़ रहे हैं, राइट, काफ़ी सारे महंगे हो रहे हैं। और इन महंगे होटल्स में आप सस्ते में कैसे रह सकते हैं उसी की ट्रिक आपको बताने वाला हूँ। पहले हम देखते हैं कि कितने महंगे यहाँ पे होटल्स हैं, मतलब क्या-क्या रेट जा रहा है। यहाँ पे टोटल चार पेज के होटल दे रखे हैं, एक पेज पे आई थिंक अराउंड बीस पच्चीस होटल्स दिए हैं, तो करीबन सौ सवा सौ होटल्स की हमारे पास यहाँ पे लिस्ट है। पहले पेज पे एटी फाइव हंड्रेड तक की हमारे पास लिस्ट आ गई है। नेक्स्ट पेज पे जाके देखते हैं कि कितना कॉस्टली है। मगर अगर आप स्टेप्स को फॉलो करेंगे जो आपको बताने वाला हूँ तो आप श्योरली काफ़ी सस्ते के अंदर जो है इन होटल्स को बुक करा पाएंगे। तो नेक्स्ट पेज में जा रहे हैं, देख रहे हैं हम बॉम्बे के होटल्स हैं, हमारे पास शेरेटन न्यू दिल्ली है, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के होटल्स हैं, हमारे पास मैरियट मुंबई है थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का, so and so forth. तो डिपेंडिंग अपॉन आपका कितना बजट है किस हिसाब से आप उनमें से बुक कर सकते हैं। मगर जो मैं अब ट्रिक बताने लगा हूँ, जैसे उसके ऊपर चलते हैं, ये दिखाने के लिए सबसे महंगा होटल यहाँ पे कितने का है अवेलेबल, अगर हम इन सभी की बात करते हैं तो उसको देखते हैं और फिर उनके ऊपर वापस आके देखेंगे कि क्या हम उनके ऊपर कोई अपनी ट्रिक लगा सकते हैं, क्या उनको हम सस्ते में ले सकते हैं या नहीं। सो, मैं लास्ट पेज पे चला गया हूँ जहाँ पे हमें सबसे महंगा होटल मिलेगा और इसके अगर हम बॉटम में चले जाते हैं तो हमारे पास सबसे महंगा होटल आता है यहाँ पे अराउंड थर्टी थाउजेंड पे हमारे पास होटल आने स्टार्ट हो गए हैं। J W Marriott Goa, J W Marriott Bangalore है हमारे पास, हमारे पास वेस्टर्न रिजॉर्ट हिमालयाज में थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, मसूरी का होटल है थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का। तो थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तक के thirty six thirty eight thousand rupees के होटल्स भी हैं और इसको भी आपको मैं ट्वेंटी थाउजेंड से नीचे, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से नीचे कैसे मिलेगा अब उसके आप बताता हूँ मैं आपको। सो फर्स्टली आपको क्या करना है, आपको मैरियट डॉट कॉम पे जाके मैरियट बॉनवॉय इनकी मेंबरशिप है, फ्री ऑफ कॉस्ट मेंबरशिप है, उसके लिए आपको रजिस्टर करना है। इनकी साइट पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं। ये वीडियो स्पॉन्सर नहीं है, कुछ लोग मेरे को कमेंट डाल के कहते हैं ये स्पॉन्सर है, नहीं, ये टिप्स एंड ट्रिक्स है। अगर मुझे कोई चीज़ पसंद आई है या कोई मैंने अगर फैक्ट ढूंढा है तो आपके साथ शेयर करता हूँ। आप ऐसा बाकी सारी ब्रांड्स के साथ भी कर सकते हैं, हिल्टन के साथ भी कर सकते हैं आप, और भी अगर जितने भी 5 स्टार होटल्स हैं, ताज है, उनकी भी मेंबरशिप आप ऐसे फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करा के ले सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम जाते हैं, अब आपको क्या करना है, आपको जाना है एडिट में और यहाँ पे आपको यूज़ करना है use points and awards. So point system होता है होटल्स के अंदर और पॉइंट सिस्टम्स के अंदर एक, एक पीरियड आता है जहां पे बहुत ल्यूक्रेटिव होते हैं इन पॉइंट्स को रिडीम कराना और उसके, उसका स्टेप क्या रहेगा या उसका प्रोसेस क्या रहेगा वो भी आपको मैं बताता हूँ। सो, हम होटल्स में जा रहे हैं, हम सेम सर्च रन कर रहे हैं, लेकिन इस बार कर रहे हैं पॉइंट्स और रिवॉर्ड्स के साथ में। डेट्स मैंने सेम रखी है, अगेन कोई भी डेट आप रैंडमली ले सकते हैं, मोस्ट ऑफ द डेट्स में एप्लीकेबल होगा अनटिल लेस पीक सीजन में आप जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप क्रिसमस के सीजन में जा रहे हैं, न्यू ईयर टाइम पे जा रहे हैं, उस टाइम पे थोड़ा सा बिजी रहता है। तो हमारे पास यहाँ पे अगेन होटल्स की लिस्ट आ गई है, हम देख सकते हैं काफ़ी सारे पॉइंट्स मांग रहे हैं, काफ़ी महंगा है। Let us sort this out by points ताकि हमें पता लगे कि सबसे कम पॉइंट्स कहाँ पे देने हैं, हमें वहाँ से शुरुआत करनी है। और जब तक ये सर्च हो रही है आपको क्या करना है, आपको एक एक्सेल शीट बनानी है कुछ इस तरीके से।
ये एक्सेल शीट बनानी बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से हमें पता लगेगा कि हमें एक्चुअली में कितना सस्ता होटल पड़ने वाला है और इस एक्सेल शीट के अंदर डेटा कैसे भरना है वो भी आपको बताता हूँ। तो चलिए हमारे डेटा लोड हो गया होगा, हम यहाँ पे चलते हैं। तो हम स्क्रीन पर अगर देखते हैं तो जो हमारा होटल है, यहाँ पे हमारे पास होटल था, हमने देखा था फोर थाउजेंड रुपीज़ का मैरियट अहमदाबाद है और शेरेटन चेन्नई जो है वो four thousand four hundred forty rupees का है और यहाँ पे कोर्टयार्ड सूरत है six thousand nine thirty five का। आपको वो होटल्स देखने हैं जहाँ पे पॉइंट्स या तो बराबर है या फिर कम है जो उनकी ऑल इंक्लूसिव कॉस्ट है। मैं एक बार वापस कर लेता हूँ, एक्चुअली में ऑल इंक्लूसिव कॉस्ट नहीं है, इसको ज़रूर दबाना है बिकॉज ये जो नीचे कॉस्ट आ रही है this should be inclusive of all the taxes. तो मैंने इंक्लूसिव ऑल द टैक्सेस कर लिया है। अब यहाँ पे आपको ऐसे होटल्स देखने हैं जहाँ पे आपके पास पॉइंट जो हैं वो इन अमाउंट्स के आसपास हो, उनसे कम हो तो ज़्यादा बेटर है और जितना कम होगा उतना ज़्यादा बेटर है। और क्यों वो अभी आपको मैं बताता हूँ, मगर ऐसे होटल देखने हैं। तो हम एग्जाम्पल के लिए इन दोनों होटल्स को लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं four thousand nine seventy three rupees का होटल है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, वो आपको फाइव थाउजेंड पॉइंट्स में मिल रहा है। और कोर्टयार्ड सूरत है वो eight thousand one hundred eighty three rupees का है, जो कि आपको फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड पॉइंट्स में पड़ रहा है। एक्चुअली में ये कितने के पड़ने वाले हैं और कैसे इनको सस्ता करने वाले हैं उसको देखते हैं। सो, हमने जो एक्सेल शीट बनाई थी हम उसके अंदर चलते हैं। इस एक्सेल शीट के अंदर हम डालेंगे अमाउंट। अमाउंट है उस होटल का कितना अमाउंट है, हमने देखा फोर नाइन सेवन थ्री ये डाल देते हैं और दूसरे होटल का है एट वन एट थ्री। पॉइंट डालते हैं, पहले होटल में थे फाइव थाउजेंड, दूसरे में थे फिफ्टी फाइव हंड्रेड। अब यहाँ पे करंटली एक प्रमोशन चल रहा है, फरवरी से प्रमोशन चल रहा है थर्ड अप्रैल तक, कि अगर आप पॉइंट्स बाय करते हैं तो आपको फोर्टी परसेंट एक्स्ट्रा पॉइंट्स ये दे रहे हैं। और ये प्रमोशन, इस तरीके प्रमोशन हर साल आते हैं। सो आप अगर गूगल पे जाके सर्च करते हैं मैरियट बाय पॉइंट्स तो आपको एक साइट पे लेके जाएगा, मैरियट की पॉइंट्स बाय करने की साइट है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि add more to your travel story with forty percent more points. तो अगर फॉर एग्जांपल मैं 2000 पॉइंट लेता हूँ तो मुझे 800 पॉइंट फ्री मिलते हैं, सो मुझे 2800 पॉइंट्स मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पे जाके पॉइंट्स में देखना है, पॉइंट्स लेने हैं यहाँ पे। जैसे मैंने यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है और मैं यहाँ पे जाता हूँ। अब मुझे चाहिए टोटल 5000 पॉइंट्स। तो 5000 पॉइंट्स के लिए मुझे कितने खरीदने पड़ेंगे? मुझे यहाँ तो 3000 प्लस 1200 तो लूंगा तो 4200 हो जाएगा। मुझे खरीदना पड़ेंगे 4000 प्लस 1600 पॉइंट्स फिफ्टी डॉलर्स के। अब इसको अगर हम जाते हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे हमें पॉइंट्स बाय करने पड़ेंगे 4000 और मुझे यहाँ पे मिलेंगे इसके 40% एक्स्ट्रा। तो मैं यहाँ पर डालता हूँ इंटू जीरो पॉइंट फोर, तो टोटल मेरे पास हो गया है इसका सम 5600 पॉइंट्स। तो 5600 पॉइंट्स की कॉस्ट क्या पड़ी? अब हमने ये देखा था कॉस्ट वहां पे लिखी हुई थी फिफ्टी डॉलर आ रही थी यहाँ पे कॉस्ट, तो फिफ्टी डॉलर मैंने यहाँ पे कॉस्ट रख दी। अब देखते हैं कि आज का हमारा डॉलर का प्राइस क्या है। So let's say one USD INR हमारे पास प्राइस आता है एटी टू रुपीज़ का, तो हम यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली एटी थ्री रुपीज़ लगा लेते हैं।
तो मुझे ये कॉस्ट कर रहा है four thousand one hundred fifty rupees का, यानी कि जो होटल मुझे four thousand nine hundred seventy three rupees का पड़ रहा था उसकी कॉस्ट मैंने कम करके कर दी है four thousand one hundred fifty rupees. अब सेम अगर मैं इस होटल की बात करता हूँ जो हमने दूसरा होटल देखा था 8183 की कॉस्ट थी, इसकी कॉस्ट अगर मैं आपको कम करके दिखाता हूँ तो हमारी इसकी कॉस्ट भी पड़ेगी four thousand one hundred fifty three, because point चाहिए थे 5500, हमारे पास मिले 5600 पॉइंट्स, तो 4150 में 8183 वाला होटल आपको मिल जाएगा। यानी कि हमारा डिस्काउंट कितना हुआ, हमें एक्चुअली में डिस्काउंट पड़ा है ये माइनस का ये अप्रॉक्सीमेटली 4033 रुपीज़ का। तो यानी कि अगर मुझे होटल बुक कराना पड़ता तो मैं पॉइंट्स के साथ 97% मुझे एक्स्ट्रा अमाउंट देना पड़ता अगर मैं उसको अमाउंट से पे करके कर रहा हूँ। तो ये जो पॉइंट की गेम है ये आपका प्राइस काफ़ी कम कर देती है, काफ़ी चीप कर देती है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हम एक बढ़िया 5 स्टार होटल बुक करा रहे हैं कितने रुपीज़ में, अराउंड 4000 5000 रुपीज़ के अंदर। अब आगे चलता हूँ क्योंकि ये तो सस्ते वाले होटल हो गए, महंगे वाले होटल्स में देखते हैं। हमारी ट्रिक अगेन सेम रहेगी। यहाँ पे आप देखिए 5500 पॉइंट्स वाला होटल क्या रेट है उसका 9496 का। तो अगर हम अगेन अपनी एक्सेल शीट में जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं 9496, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके कितने पैसे बच रहे थे, 128% आपको ज़्यादा देना पड़ता अगर आप बुक कराते वहाँ पे कैश पे करके, जबकि यहाँ पे आपको सिर्फ 4150 देने पड़ रहे हैं। देख रहे हैं कितना फर्क आ रहा है। मैंने 140% तक की बात करी और मैं आपको यही ट्रिक बड़े बड़े महंगे महंगे वाले होटल में भी अभी दिखाता हूँ। और चलते हैं और देखते हैं नीचे कि क्या क्या होटल में फ़र्क है। हाँ, जैसा मैंने आपको कहा हर होटल में फ़र्क नहीं होगा। You need to find the hotels जिनके पॉइंट्स जो हैं वो फ़र्क है, वो ज़्यादा फ़र्क है जो उनका अमाउंट है उससे। अब ये लेते हैं फेयरफील्ड बाय मैरियट श्री पेरम्बदूर, यहाँ पे है 14,293 रुपीज़ का। देखिए कितना अच्छा होटल है, 14,293 रुपीज़ का होटल है। तो पॉइंट्स मुझे कितने लेने पड़ेंगे, अप्रॉक्सीमेटली मुझे 15,000 पॉइंट्स चाहिए। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और देखता हूँ 15,000 पॉइंट्स मेरे पास कब आ पाएंगे। तो 11,000 प्लस 4,400 यानी कि 137.5 डॉलर्स मुझे लगाने पड़ेंगे। तो 137.5 डॉलर्स मैं यहाँ पे अगर लगाता हूँ, कॉस्ट लगाता हूँ 137.5, तो मुझे ल, मेरे लगेंगे 11,412 रुपीज़ मेरे लगेंगे। यानी कि मेरे को क्या पॉइंट पड़ा, मुझे पड़ा अराउंड 25% का डिस्काउंट मुझे यहाँ पे मिलता है। ये तो हुई बात ये सस्ते वाले होटल्स पे। अब हमने देखा क्या था कि होटल्स जो है वो 36,000 तक के प्राइस के जा रहे हैं, क्या उन पे ये स्कीम लग सकती है? चलिए देखते हैं। तो मैं आपको सीधा बिना बोर किए हुए उन बड़े वाले होटल्स पे लेके चलता हूँ। हमने वहाँ पे देखा था कि वो लास्ट वाली कैटेगरी के अंदर थे, तो देखते हैं कि लास्ट पेज पे आ रहे हैं या कहाँ पे आ रहे हैं। तो अब हम आ गए हैं इस पेज पे। यहाँ पे हमारे पास जो होटल्स हैं, देखिए काफ़ी कॉस्टली होटल हैं, 13,000, 16,000, 19,000 की। Grand Chola hotel one of the best hotels in Chennai है, बहुत ग्रैंड है, बहुत ग्रैंड होटल है। 22,500 पॉइंट्स मिल रहे हैं, 23,600 का उसका प्राइस है, 23,600 का प्राइस है। और 22,500 पॉइंट्स के लिए हमें कितने पैसे देने पड़ेंगे, 22,000 पॉइंट्स हमें मिलेंगे अगर हम ले लेते हैं यहाँ पे 16,000 प्लस दिस, यानी कि 200 डॉलर। तो 200 डॉलर पे करने का मतलब क्या हुआ हमारे यहाँ पे, अगर हम 200 डॉलर लगाते हैं यहाँ पे तो हमें पड़ेंगे sixteen thousand six hundred rupees seven thousand rupees का डिस्काउंट पड़ रहा है वन नाइट का। और होटल में चलते हैं। ये देखिए, यहाँ पे हमारे पास एक होटल है वेस्टर्न रिसोर्ट हिमालयाज का। यहाँ पे हमारे पड़ रहे हैं twenty two thousand five hundred points और इसकी कॉस्ट क्या है? Thirty six thousand four thirty two. So thirty six thousand four hundred and thirty two rupees की इसकी कॉस्ट है एक रात की। Thirty six thousand four hundred thirty two की कॉस्ट है एक रात की। और इसका जो प्राइस पड़ रहा है twenty two thousand five hundred का पॉइंट्स है। पॉइंट्स हमने देखे थे यहाँ पे कितने, हमें यहाँ से मिल जाएंगे twenty two thousand five hundred points, यानी कि टू हंड्रेड डॉलर में, यानी कि सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ हमारे लग रहे हैं, अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड बच रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितना जो है हमें फ़र्क पड़ने वाला है अगर हम पॉइंट से इनको बुक करते हैं। और यही टिप और ट्रिक है। अब कुछ स्टेप्स है जो आपको फॉलो करना है। सबसे पहले तो आपको मैरियट के साइट पे जाके रिजर्व अपने आपको रजिस्टर करना है यहाँ पे। फिर आपको जाना है पॉइंट साइट पे, पॉइंट्स पे जाके आप इनको खरीद सकते हैं। एक कंडीशन है सिर्फ ये कि इनको खरीदने से पहले आपकी मेंबरशिप थर्टी डेज की होनी चाहिए। तो अगर आप नीचे जाके यहाँ पे इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस को चेक करेंगे तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक कंडीशन दी हुई है कि आपको न्यू मेंबर्स में purchase point thirty days after enrolment in in Marriott Bonvoy program. तो अगर आप अभी तक मेंबर नहीं हैं, आप रजिस्टर कर लीजिए ताकि नेक्स्ट ईयर जब ये आपके पास डील आएगी, और इनफैक्ट साल में दो बार डील आती है, एक बार ये अक्टूबर नवंबर के पास भी डील आती है, सितंबर अक्टूबर में भी आती है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो और वहां से आप बहुत ही सस्ते के अंदर इन होटल्स के लिए अपने आप की बुकिंग करवा सकें। तो अब इन हॉलीडेज में आप कहाँ का प्लान बनाने वाले हैं नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना। और अगर ये ट्रिक पसंद आई है तो लाइक और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलना। और हाँ, जाने से पहले अगर आप मेरी चीपेस्ट फ्लाइट वाली ट्रिक को देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, बिकॉज नोटिफिकेशन तभी आएगी जब आपने सब्सक्राइब किया होगा। जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो लेके, तब तक के बचाते रहे, कमाते रहे, because every paisa matters.